और बड़ी खबर हिमाचल से शिम्ला के समर हिल में भारी लैंसलाइड होने की खबर है बताया जोरहे लैंसलाइड से मलबे की चपेट में एक शिव मंदिर आ चुका है और इस दोरान कई लोग वहाँ पर मौझूद थे शिम्ला में मलबे में 20 लोगों के डबने के अश्रंका है मौके पर राज बचाव कारें जोरी है तस्वीर आपको डिका रहे है देखे जाई नहीं पारें बार बार स्लाइड आ रहा है उपर ले इस तरह से लैंसलाइड से यहां पर तबाही नजर आ रही है और बताया जोरहे की मलबे में शिव मंदिर और इस दोरान चुकी साव देट से हैं हाथा हुआ है लेंड स्लाइड की वज़े से शिम्ला में जी लेकिन जिस तरह से यह जो तस्वीर नजर आई है यह काफी हैरान कर देने वाली और डराने वाली है मनोज जिस तरह से अभी हम देख रहे हैं कि सुरक्षाबल भी मौजूद है रेस्क्यो अपरिशन भी जारी है आसपास पूरा रहवासी हिलाका है माना जा सकता है कि यहाँ पर जो लोग इसमें प्रभावित हुए उनकी संख्या ज्यादा हो सकती है जी बिल्कुल अभी यह शिरुवाती जो जानकारी मिली है क्योंकि मंदीर है शिरुमंदीर और पॉनाडिक मंदीर है यहाँ कुछ लोग पूजा करने के लिए बताया जा रहा है कि आये थे और वो यहाँ पर फसे हुए थे और जैसे ही लैंड्सलाइड हुई तो उसकी चपेट में यह सभी लोग आ गए एक्जाक्टी आंकरा कितना है कितने लोग दबे हो सकते हैं यह रैस्क्यों प्रेशिज जब समाथ होगा तब पता लगेगा लेकित फिलहाल आशंग का ज़दा ही आ रही है कि करीब 20 लोग इसमें दबे हो सकते हैं जी जानकारी क्लिए मनोज आपकर शुक्री आप नज़र बनाए रखें आपसे लगातार अपडेट लेंगे तो जिस तरह से यहाँ पर यह लेंसलाइड हुआ और उस लेंसलाइड में 20 से ज़दा लोगों के मलबे में दबे होने की आशंग का है तस्वीर आप देखें किस तरह से यह एक्स्लूजिव तस्वीर सामने आई है यह लेंसलाइड के साथ में जो मलबा है वो बहता हुआ नजर आया है नीचे पेड़ हो मिट्टी हो सब किस तरह से यहाँ पर बहता हुआ नजर आया और इस मलबे में बताये जोरे एक शिव मंदिर चपेट में आया है और जिस दौरान यह हादसा हुआ कई शद्धालों वहाँ पर मौजूद है 20 से ज्यादा लोग उस मलबे में दबे हो सकते है